पांच Contestants एक साथ हुए Bigg Boss OTT season three के घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट। जी हां, आपको बता दें कि Bigg Boss OTT season three के पहले हफ्ते का नॉमिनेशन टास्क खत्म हो चुका है। पांच Contestants के नाम सामने आ चुके हैं जो कि Bigg Boss के घर से बेघर हो जाएंगे। इन पांचों Contestants के सर के ऊपर लटक चुकी है एलिमिनेशन की तलवार। ऐसे में क्या आपका फेवरेट Contestants कहीं इन पांचों में तो नहीं, कहीं आपका फेवरेट Contestants इस बार बाहर तो नहीं हो जाएगा? चलिए आपको बता देते हैं, लेकिन इससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें। आपको बता दें कि Bigg Boss OTT season three का पहला हफ्ता अब पूरी तरह से ख़त्म होने को आया है, नॉमिनेशन टास्क ख़त्म हुआ है। ऐसे में हर कोई तो नॉमिनेशन को लेकर जानना चाहता है कि कहीं उसका फेवरेट Contestants नॉमिनेट तो नहीं हो गया। तो पांचों में आपको बता दें कि सबसे पहला नाम सामने आ रहा है lovekesh kataria का। जी हाँ, लव kataria पहले ही हफ्ते में Bigg Boss के घर से बेघर होने के लिए पूरी तरह से नॉमिनेट हो चुके हैं। हर किसी का कहना है कि जिस तरह से लव kataria घर के अंदर पॉपुलर हो रहे हैं, इससे तो ऐसा ही लगता है कि आने वाले जितने भी हफ्ते होंगे लव kataria Bigg Boss के घर से बेघर होने के लिए हर हफ्ते नॉमिनेट होते ही रहेंगे। बात करते हैं दूसरे नाम की, तो दूसरा नाम है लव के ही सबसे करीबी दोस्त vishal pandey का। जी हाँ, लवकेश और vishal pandey दोनों काफ़ी ज़्यादा करीब आ चुके हैं और vishal pandey भी इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए पूरी तरह से नॉमिनेट हैं। उनके सर के ऊपर भी एलिमिनेशन की तलवार लटक चुकी है। बात करते हैं अब तीसरे नाम की, तो तीसरा नाम घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हुआ है शिवानी कुमारी का। जी हाँ, शिवानी कुमारी जो कि Bigg Boss के घर के अंदर अब काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रही है, हर मुद्दे में वो बोलती हुई नज़र आ रही है। ऐसे में शिवानी कुमारी के सर के ऊपर भी एलिमिनेशन की तलवार पूरी तरह से लटक चुकी है और कहीं ऐसा ना हो कि इस हफ्ते शिवानी कुमारी Bigg Boss के घर से बेघर हो जाएं। अगला नाम है दीपक चौरसिया का। जी हाँ, दीपक चौरसिया Bigg Boss से काफ़ी जुड़े हुए हैं। Bigg Boss जो भी कहते हैं दीपक चौरसिया उस पर रिएक्ट करते हैं और हर एक कुछ ना कुछ मिनट के बाद उनकी कुछ ऐसी बातें आ जाती हैं जिससे घर वाले परेशान रहते हैं। ऐसे में आपको बता दें कि वो भी घर से बेघर होने के लिए पूरी तरह से नॉमिनेट हो चुके हैं। अब बारी आती है आखिरी नाम की, पांचवें नाम की, तो पांचवा नाम है chandrika dixit का। जी हाँ, आप सबकी vada pav girl Bigg Boss season three से यानी ओ टी टी थ्री से घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हो चुकी हैं। तो ये पांच Contestants हैं, खबरों की माने तो यही नॉमिनेट हुए हैं। अब ऐसे में अब देखना ही होगा कि इन पांचों में से किसे सबसे कम वोट मिलते हैं। वैसे आप क्या चाहते हैं कि अगर यही पक्का नॉमिनेट हुए तो इन पांचों में से कौन होना चाहिए घर से बाहर? कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दें और Bigg Boss से जुड़ी हर एक लेटेस्ट न्यूज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें।